Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो नागपुरी में ग्रेजुएट लेवल का नागपुरी में जो आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न जो पूछा जा रहा है तो वो कहाँ से दिया जा रहा है और कैसे कम से कम मेहनत में हम जो है उस क्वेश्चन को कवर कर पाएँ। कम से कम अगर दस क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो सात आठ क्वेश्चन कम से कम हम लोग कम से कम मेहनत में कैसे उसको कर पाएंगे। तो पहला तो ये जान लीजिए कि ये जो पूछा जा रहा है आउट ऑफ सिलेबस प्रश्न, ये BP केसरी जी का बुक है, वहीं से पूछा जा रहा है कि होता क्या है कि जैसे सी डी सिंह का रचना है जो हम लोग को पढ़ना है, कौन सा पढ़ना है, जागा जागा। तो BP केसरी का बुक में इनका जो है चार रचना दिया गया है, तो बाकी जो रचना है जागा जागा के अलावा उससे प्रश्न पूछा जा रहा है। तो बहुत सा कॉल, बहुत सा मैसेज और उल्टा पुल्टा भी मैसेज कर रहे हैं लोग कि आप लोग कोर्स बेचने में रहिए, कोर्स बेचने में रहिए, तो इसलिए हमको वीडियो लाना पड़ा। और जब JSSC जाने का समय था तो वहाँ मुश्किल से पच्चीस लोग भी नहीं पहुँचे थे। तो देखिए, ये आउट ऑफ सिलेबस के लिए लड़ना आपको था, लेकिन आप लोग नहीं पहुँचे। हम गए थे उस दिन, मुश्किल से पच्चीस लड़के भी वहाँ नहीं थे। बस फेसबुक में, यूट्यूब में और व्हाट्सएप में चिल्लाते हैं आप लोग। तो चलिए देखते हैं कि इसको हम लोग कम से कम मेहनत में कैसे कर सकते हैं कि कम से कम सेवेंटी एटी परसेंट जो है उसको कवर किया जा सके। तो देखिए, पहला हम लोग को जो गीत पढ़ना है वो सी डी सिंह का पढ़ना है, जागा जागा। कौन सा गीत पढ़ना है, जागा जागा पढ़ना है। लेकिन BP केसरी का बुक में इनका चार रचना दिया गया है, इनका चार रचना दिया गया है। तो कौन कौन सा है, पहला है एक झारखंड वंदना है, इसके अलावा दूसरा है जागा जागा है, इसके अलावा तीसरा इनका है क्रांति मसाल, क्रांति मसाल, और चौथा नागपुरिया। ये इनका चार रचना दिया गया है। तो अब कर क्या रहा है कि जागा जागा से छोड़ के बाकी रचना से दे दे रहा है, जैसे झारखंड वंदना से क्वेश्चन दिया था। तो इस तरह से जो है इनका जो हम लोग को सिलेबस में दिया गया है उससे बाकी का जो है इनका रचना है उससे प्रश्न दे दे रहा है। तो हम लोग को थोड़ा थोड़ा आइडिया रखना है। जैसे कि सी डी सी का जो चारों रचना है अगर उसको हम लोग केवल याद कर लेते हैं तो सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन जो है हम लोग कवर कर पाएंगे। कैसे, वो देखेंगे हम लोग। तो इनका चार रचना है, जिसमें कि एक झारखंड वंदना है। तो झारखंड वंदना में क्या करता है कि शुरू का या लास्ट का दो लाइन दे दे रहा है, कभी कभी एक आध क्वेश्चन में बीच का भी दो लाइन दे दे रहा है, तो उसको हम लोग छोड़ के चलेंगे। एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन के लिए हम लोग सत्तर अस्सी गीत कविता को उतना याद नहीं करेंगे। अगर हम लोग शुरू का दो लाइन अगर हम लोग देखते हैं, जैसे कि झारखंड वंदना सी डी सिंह का है, तो नमन करो ना टीका करो ना झारखंड कर माटी धूरा माथे धरो ना। इस दो लाइन को अगर हम लोग जान जाएंगे कि ये झारखंड वंदना का है तो दोनों प्रश्न बन जाएंगे कि ये झारखंड वंदना रचना से लिया गया है और ये किसका रचना है, सी डी सिंह का। तो वंदना में ना ना है तो देखिएगा इसमें करो ना धरो ना इसी तरह से आया है। या तो शुरू का लाइन उठाएगा या तो लास्ट लास्ट का दो लाइन उठाएगा। तो लास्ट का अगर दो लाइन हम लोग देख रहे हैं तो देख पा रहे हैं कि थिरैक उठो ना गोहायर करो ना तोर श्रद्धा अचरा तरे किरैक उठोना, उठोना करोना धरोना, इस तरह से है इस रचना में झारखंड वंदना। तो वंदना करोना धरोना इस तरह से याद कर लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर दो लाइन देगा तो ये झारखंड वंदना का है, और अगर पता चल जाएगा कि ये झारखंड वंदना का है तो आप ये भी जानते हैं कि ये CDC का है। तो दोनों तरह से प्रश्न बन जाएगा। जागा जागा हम लोग पढ़ चुके हैं तो इसको इस पर कोई भी चर्चा नहीं करेंगे। इसके बाद है इनका क्रांति मसाल रचना एक है। तो क्रांति मसाल जो है अगर शुरू का दो लाइन देता है, क्रांति मसाल धरू शेर लखे गरज करो, तो इस लाइन को अगर देता है तो हम लोग को समझ में आ जा रहा है कि ये क्रांति मसाल रचना का है। तो अगर पता चल जाएगा, या तो दो ही प्रश्न पूछता है या किस रचना से लिया गया है, तो ये क्रांति अगर हम लोग एक बार भी देखे रहेंगे कि क्रांति मसाल नाम का भी कोई रचना है तो आसानी से पकड़ लेंगे कि ये क्रांति मसाल का रचना है। और अगर लेखक का नाम पूछ देगा तो हम लोग को लेखक का भी नाम रखना है, जो भी याद रखना है, जो भी 3 या 4 रचना है किसी भी लेखक का। ये क्वेश्चन जो है बीस गी-, 10 गीत और 10 कविता, यानी कि जो 20 रचनाकार है उसी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। इसमें हम 5 को कवर कर रहे हैं और समझा दे रहे हैं कि किस तरह से आप लोग इसको हैंडल कीजिएगा। बाकी हम पीडीएफ दे देंगे, मेरा ऐप है study pre question app, app में आपको पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से आप खुद से तैयार कीजिएगा। तो क्रांति मसाल में अगर शुरू का 2 लाइन दे रहा है तो हम लोग आसानी से पकड़ ले रहे हैं कि ये क्रांति मसाल का है। और अगर आखिर का 2 लाइन देगा तो थोड़ा सा हो सकता है मुश्किल, फिर भी थोड़ा सा ध्यान देने का कोशिश कीजिएगा कि कैसे पकड़े। माथे चंदन रोरी हाथे कृपान, चलना रंजीत देख रन कर मैदान। तो यहाँ पर जो है इसको देख के लग रहा है थोड़ा सा क्रांति क्रांति, तो इससे भी आप लोग पकड़ सकते हैं। तो इस तरह से क्रांति मसाल इनका रचना हो गया। इसके अलावा नागपुरिया, इससे भी प्रश्न पूछा है, ये अभी जो हाल में एग्जाम हुआ था नगर पालिका सेवा संवर्ग में, तो नागपुरिया इनका रचना है। तो अगर इनका शुरू दो लाइन देखते हैं कि नागपुरिया नागपुर में कुकुर तैर जियत है, हाड़ कर लोभे आपन लहू पियत है, ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो इसमें भी देख सकते हैं कि नागपुरिया अगर शब्द आया है तो ये एक बार देखा हुआ रहेगा तो पकड़ में आ जाएगा कि ये नागपुरिया रचना का है। और रचनाकार तो हम लोग को याद करना ही है किसका है, CD Singh का। इसके बाद इसका अगर लास्ट लाइन देखते हैं, ये इनका चौथा रचना है जो कि लास्ट रचना है। तो लूटत है इज्जत और मारत है जान, नागपुरिया नागपुर में मुर्दा समान। तो अगर ये दो लाइन भी दे देगा तो हम लोग पकड़ सकते हैं कि ये नागपुरिया रचना का है, जिसके रचनाकार हैं CD Singh. तो चारों रचना को आप अपने तरीके से ट्रिक बना लीजिएगा, जैसे कि इनके 4 रचना हो रहा है, जागा जागा, झारखंड वंदना, क्रांति मसाल, नागपुरिया। तो अपना कोई भी एक लाइन याद कर लिए, जैसे कि नागपुरी के लोग जागो और क्रांति मसाल जला के झारखंड वंदना करो, नागपुरिया के लोग जागो तो नगपुरिया से नगपुरिया रचना हो गया, है ना। जागो से जागा रचना हो जाएगा। क्रांति मसाल जला के, तो क्रांति मसाल एक रचना हो गया। और झारखंड वंदना करो तो झारखंड वंदना भी इनका एक रचना हो जाएगा। तो सिर्फ अगर रचना याद कर लिए किसी लेखक का तो आपका जो है 70% क्वेश्चन जो है हल हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, दूसरा हम लोग को पढ़ना था गीत, जो कविता पढ़ना है क्षितीश कुमार राय का। इनके बारे में हम बता दिए थे, जो पेड क्लास लिए उसमें इनके बारे में जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है हम कविता गीत पढ़ाने से पहले बता चुके हैं। दुनिया, इनका जो है चार, हाँ, क्षितीश कुमार राय जी का जो हम लोग को पढ़ना क्या है, तो हम लोग को इनका रचना पढ़ना है बिरसा कर याद में हम लोग को पढ़ना है। लेकिन BP केसरी का बुक में जो है इनका चार रचना, इस इनका इनका भी चार रचना दिया गया है। तो कौन कौन चार रचना है, जिसमें कि एक है दुनिया एक फुलवारी, इसके अलावा एक रचना है इनका बसंत, फिर इस इनका एक रचना है घर में ढुकला चोर, जिससे कि क्वेश्चन पूछा है, और चौथा बिरसा कर याद में जो हम लोग को पढ़ना है। तो बारी बारी से देखते हैं। दुनिया का एक फुलवारी, तो अगर ये दो लाइन हम लोग देखते हैं, दुनिया एक फुलवारी फूले फूले पारा पारी, फूल के झरेला कैसन फूल के झरेला। तो दुनिया एक फुलवारी, यहाँ से हमको मिल जा रहा है कि ये रचना जो है दुनिया एक फुलवारी का है। और इतना सा पता चल जाएगा तो दोनों चीज़ पता कर सकते हैं कि इसके रचनाकार कौन है और ये रचना कौन है। तो ये दो लाइन से तो हम लोग को पता चल जा रहा है। बाकी देखेंगे इसका लास्ट दो लाइन देखते हैं। क्षितीश आवा जाही जग के झमेला, मलिन मन में हंसेला, मलिन मन में हंसेला। तो ये लास्ट दो लाइन भी देख लेना है कि ये क्षितीश कुमार जी का रचना है दुनिया एक फुलवारी का। आगे है इनका एक रचना है बसंत। बसंत है किसका, क्षितीश कुमार राय जी का। तो इसका शुरू दो लाइन देखते हैं तो क्या मिलता है, बिहसी बसंत आए सिसकी शीत सिराए, नवीन वसन सिंगराए, भाई मधुमासे तरु इठलाए। तो यहाँ भी देखते हैं तो इससे पता चल जा रहा है कि ये रचना जो है बसंत होना चाहिए। तो अगर हम लोग को पहले से अगर पता रहेगा कि बसंत भी कोई रचना है तो ये दो लाइन देख के हम लोग आसानी से कर लेंगे कि हाँ ये बसंत रचना का है। और जैसे ही हमको पता चलेगा ये बसंत रचना का है तो इसका लेखक का नाम भी हम लोग को याद आ जाएगा कि ये क्षितीश कुमार राय है, बशर्ते कि हम लोग उनका चारों रचना को याद रखेंगे। लास्ट दो लाइन भी देख लेते हैं। क्षितीश अकुलाय कंत मोहि तजी जाए, गुनी गुनी हिया बिदराए, भाई मधुमासे तरु इठलाए। तो यहाँ पर मधुमास देख के भी हम लोग पकड़ सकते हैं कि बसंत ऋतु को ही मधुमास कहा जाता है। तो इससे भी हम लोग को पकड़ में आ जाएगा कि ये बसंत शीर्षक रचना का है और जिससे कि पता चल जाएगा कि ये क्षितीश कुमार राय जी का रचना है। घर में ढुकले चोर, ये क्वेश्चन भी इससे भी पूछा गया था। कौन नींदे सूतली भाई घर में ढुकले चोर, गेठरी मोटरी बांधी भागए कौन और। तो इसको भी अगर दो लाइन हम लोग देखते हैं और अगर ये एग्जाम में पूछ देता है तो पहला तो हम लोग पकड़ लेंगे कि ये घर में ढुकले चोर रचना का है। दूसरा जैसे पता चलेगा कि ये घर में ढुकले चोर है रचना, तो हम लोग को पहले से याद करके रखना होगा कि ये क्षितीश कुमार राय जी का रचना है। तो इस तरह से हम लोग जो है 70% क्वेश्चन को हम लोग हल कर सकते हैं, 70 टू 80। एक आध क्वेश्चन जो है 20 से पूछेगा उसको हम लोग छोड़ देंगे। नहीं छोड़ब धरब होले कतनो करी निहोर, क्षितीश नहीं करी पाप जिंदगी में घोर। तो नहीं छोड़ब धरब होले यानी कि उसको पकड़ लेंगे तो नहीं छोड़ेंगे, इस तरह से बोला जा रहा है। तो ये दो लाइन भी अगर दे देगा तो आप पकड़ सकते हैं कि घर में ढुकले चोर, चोर के बारे में कहा जा रहा है कि नहीं छोड़ब, अगर उनको पकड़ लेंगे तो नहीं छोड़ेंगे। बिरसा कर याद में इसको हम लोग पढ़ चुके हैं पेड क्लास में, क्वेश्चन आंसर भी कर चुके हैं, तो इसको अभी छोड़ दे रहे हैं। तो इनका चारों रचना हो गया है। तो इनका चार रचना कौन कौन हुआ, अलग से एक नोट बना लीजिएगा सबका, चारों रचना का। क्षितीश कुमार राय का चार रचना हो गया बिरसा कर याद में, जो कि हम लोग को पढ़ना है, दुनिया एक फुलवारी, बसंत और घर में ढुकले चोर। याद करने के लिए हम लोग अपने हिसाब से कोई ट्रिक बनाएंगे, ज़रूरी नहीं है कि हम जो ट्रिक बनाए हैं वो आपको याद रहे। हम बार बार कहते हैं कि जो जितना अच्छा ट्रिक बनाएगा, जो अपने आसपास की चीज़ों से जोड़ेगा, उसको एग्जाम में याद रहेगा और वही एग्जाम में सफल भी होगा। तो देखिए इसको जो है हम लोग, हम छोटा सा अपना एक लाइन खुद के याद के लिए बनाए हैं कि बसंत का मौसम में जो है फुलवारी में चोर ढुकलाए, तब जो है बिरसा का याद आया। तो बिरसा हम मान के चलते हैं कि बिरसा जो है क्या करता है, फुलवारी का रक्षा करता था। या दुनिया को भी हम लोग एक फुलवारी की तरह ले सकते हैं। यहाँ फुलवारी का मतलब ये दुनिया एक फुलवारी रचना जो है, है ना। तो बसंत के मौसम में फुलवारी में चोर ढुकले, तब जो है बिरसा का याद आया। तो इस तरह से इसको याद कर सकते हैं। फिर आगे हम लोग हैं भीम महतो। भीम महतो का हम लोग को तीसरा जो गीत है भीम महतो का दिया गया है। कौन सा गीत पढ़ना है हम लोग को? भीम महतो का। भीम महतो का हम लोग को पढ़ना है नागपुरक भाईमन, यही रचना को हम लोग पढ़ना है। लेकिन इस बुक में इनका तीन रचना दिया गया है। तो कौन कौन सा तीन रचना दिया गया है? एक है वंदना करब, दूसरा है कहाँ जन्म लेल और तीसरा है नागपुरक भाईमन। तो इन तीनों रचना से किसी से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो नागपुरक भाईमन को हम लोग पढ़ चुके हैं पेड क्लास में। कहाँ जन्म लेल, देखिए पेड क्लास से जो लोग नहीं जुड़े हैं और नागपुरी बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है तो वो लोग ऐप में जो है अभी ऑफर चल रहा है, पेड क्लास से जुड़ सकते हैं नागपुरी का, और उसको 1.5-2 का स्पीड में जल्दी से 8 दिन में क्लास को ख़त्म कीजिए ताकि नागपुरी में आपको कॉन्फिडेंस आएगा। इसके अलावा वहाँ चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज भी है, इसके अलावा फुल लेंथ टेस्ट सीरीज है, अभी सब में ऑफर है और मात्र 50 रुपया में अभी आपको दिया जा रहा है पेपर 3 का स्पेशल टेस्ट सीरीज मात्र 50 रुपया में, जिसमें कि 6 फुल लेंथ टेस्ट है। इसके अलावा उसमें झारखंड का टेस्ट है, भाषा लिपि से टेस्ट है, इस तरह से करंट अफेयर्स का टेस्ट है, उसमें और ऐड होगा करंट अफेयर्स का। तो इस तरह से एक स्पेशल टेस्ट सीरीज बनाया गया है जो कि अभी मात्र 50 रुपया में दिया जा रहा है। तो आप ऐप जो है study pre question app download करके उसको प्राप्त कर सकते हैं। तो भीम महतो का जो तीन रचना है उसको चलिए देखते हैं। कहाँ जन्म लेल, तो कहाँ जन्म लेल एक रचना है, ये हमको याद रखना है। तो कहाँ जन्म लेल सीता सुंदर अच्छा सजनी रे, कहाँ जन्म लेल श्री श्री राम। तो जो है इस दो लाइन को अगर हम लोग देखते हैं तो हम लोग को ये समझ में आ जाता है कि ये रचना जो है कहाँ जन्म लेल का है। तो अगर क्वेश्चन पूछेगा कि ये रचना जो है इसका शीर्षक बताओ तो क्या हो जाएगा, कहाँ जन्म लेल। बहुत आसानी से पकड़ लेंगे, एक बार भी सुना हुआ रहेगा तो पकड़ लेंगे। बस आपको याद रखना है कि कहाँ जन्म लेल किसका रचना है, ताकि वो दूसरा क्वेश्चन है वो भी पकड़ में आ जाए। अब इसका लास्ट लाइन देखते हैं, कहाँ जन्म लेल। अच्छा, यही इसका लास्ट लाइन है। वरन बिलोकी जड़ भीमसेन हरखाए, अच्छा सजनी रे अवधे पुरु श्री राम। तो ये इसका लास्ट लाइन है, इसको भी किसी न किसी हिसाब से आप जोड़ लीजिएगा ताकि जो है आपको याद हो जाए कि ये कहाँ जन्म लेल का रचना है। इसके बाद इनका रचना है नागपुरक भाईमन, जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं तो इसको नहीं पढ़ेंगे अभी। अच्छा अच्छा वंदना करब हम लोग देखें, वंदना करब भी इनका एक रचना है। वंदना करब कर जोरी गणेश पद, वंदना करब देखने से पता चल जा रहा है कि ये वंदना करब का रचना है। इसका लास्ट लाइन में भी वंदना करब लिखा हुआ है, तो अगर ये भी दो लाइन देता है तो इससे भी आप पकड़ लीजिएगा कि ये वंदना करब का रचना है। तो इनका तीन रचना हो गया, वंदना करब, कहाँ जन्म लेल और नागपुरक भाईमन। तो इसको ऐसे याद कर सकते हैं कि नागपुरक भाईमन जन्म ले के वंदना कर करा, माने जन्म लेके या जन्म लेवे कर साथ वंदना करा। तो नागपुरक भाईमन जन्म लेवे कर साथ, यानी कि कहाँ जन्म लेल उससे रचना आ जाएगा, जन्म लेवे कर साथ वंदना करा। एग्जाम में छोटा सा, अगर आपको छोटा सा भी हिंट्स मिल जाएगा ना तो आपको याद आ जाएगा कि कौन सा रचना है, एक दो बार बस आपको देखना होगा। तो इस तरह से नागपुरक भाईमन जन्म लेके वंदना करा, इतना सा याद कीजिएगा तो भीम महतो का तीनों रचना आपको याद हो जाएगा। आगे है चौथा, हम लोग को भरत नायक पढ़ना है। भरत नायक का हम लोग को कौन सा रचना पढ़ना है, जेठ मास अति पढ़ना है। कौन सा पढ़ना है, जेठ मास अति। लेकिन क्वेश्चन जो है बाकी से पूछ दे रहा है और इनका पांच रचना है। भरत नायक का पांच रचना है BP केसरी बुक में, जिसमें कि घरे ना खाए पिया है, भाई बहन हित मने है, पूंजीपति मस्ती उड़ावे, जेठ मास अति राखू संगठन। ये पांच रचना इनका है। तो राखू संगठन से भी क्वेश्चन पूछा था, तो इस तरह से भाई बहन हित मने से भी क्वेश्चन पूछ दिया है। तो इस तरह से देखेंगे हम लोग इसको कम से कम में कैसे करेंगे। तो जेठ मास अति तो हम लोग पढ़ चुके हैं डिटेल में। अब देखते हैं घरे न खाए पिया।
घरे नखै पिया जो है इनका रचना है, उसको देख लेते हैं थोड़ा सा। तो घरे नखै पिया के के कहूँ दुखक और, हाय रे दैया बिलखी नैने बहे नीर रे। तो अगर ये दो लाइन हम लोग देखते हैं तो पकड़ में आ जा रहा है कि ये घरे नखै पिया का है। अगर हमका दिमाग में अगर एक बार भी देख ली है तो इतना से याद तो हो ही जाएगा कि घरे नखै पिया जैसा भी कोई रचना है, वही इसका शीर्षक है। बस याद रखना है कि ये भरत नायक का है। इसके लास्ट में देखते हैं, कहे भरत के शोर आजू आबे पिया तोर, हाय दैया सुन के आनंदे जीवा मोर। तो आबे पिया तोर, पिया का बात यहाँ भी आ रहा है, तो इससे भी हम लोग पकड़ेंगे कि ये घर में नख है पिया, पिया का आने का बात हो रहा है। तो ये रचना को हम लोग पकड़ सकते हैं और उसका रचनाकार भी। भाई बहन हित मने, तो भाई बहन हित मने इससे पूछा गया था नगर पालिका में। तो भाई बहन हित मने काहे भेली जने तने, काम करूँ हड़ी दारू पिए, शायद यही लाइन दिया था। तो इसको देख के समझ में आ जाएगा कि ये रचना जो है भाई बहन हित मने का है। ये रचना जो है भाई बहन हित मने का रचना का है। और इसका लास्ट लाइन जो है क्या है, ना करूँ मतवारी देखूँ अपन खेती बारी, समय के ले भारत कर ई कहे ध्यान। तो इस लाइन को भी अगर देखिएगा एक बार, अगर आप कविता पढ़ लेते हैं एक बार, तो आपको ये लाइन से भी समझ में आ जाएगा कि ये भाई बहन हित मने का रचना है। क्योंकि शुरू में भी मतवारी, मतवारी कहते हैं दारू, मतवार जो शराब पीता है, दारू पीता है, उसको मतवार कहते हैं। तो भाई बहन हित मने में शुरू लाइन में भी वही कह रहा है कि कम करूँ हाड़ू दारू पिए, और यहाँ भी मतवारी आ रहा वही नशा करने का। तो समझ सकते हैं कि भाई बहन हित मने रचना है ये। उसके बाद है जेठ मास अति, ये हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं। फिर इनका रचना है राखू संगठन, इससे भी क्वेश्चन पूछा है। ए भाई ए नागपुरी जन आपस में राखू संगठन, एक बात एक विचार करूँ इकर प्रचार। ये दो लाइन देख के ही पता चल जा रहा है। अगर पूछेगा कि इसका शीर्षक बताओ तो राखू संगठन हो जाएगा। रचनाकार कौन है कहे तो भरत नायक। रचनाकार कौन है? भरत नायक। बीच का हम लोग छोड़ दे रहे हैं क्योंकि बीच का चक्कर में अगर पढ़ेंगे तो फिर जो हम लोग जो है अपना सिलेबस से भटक जाएंगे और पिछड़ जाएंगे। बीच का हम लोग अभी छोड़ दे रहे हैं। लास्ट लाइन इसका देखते हैं। लास्ट लाइन है राखू संगठन का, झारखंड का चमत्कार भरत राव दिलदार करत है जोहार सब खान। ये इसका लास्ट लाइन है। फिर इनका एक रचना है पूंजीपति मस्ती उड़ावे। तो देखू तो दुनिया में अति अमृत आवे, महंगी अकाल से गरीबी टकरावे, गे साजन पूंजीपति मस्ती उड़ावे। ये लाइन आपको देगा, पकड़ लीजिएगा कि ये पूंजीपति मस्ती उड़ावे का है, जो कि भरत नायक का रचना है। आगे है ना रहू अचेत अब समय बल्लावे, गे साजन पूंजीपति मस्ती उड़ावे। अगर लास्ट लाइन भी देता है तो यहाँ से भी हम लोग पकड़ पा रहे हैं कि ये पूंजीपति मस्ती उड़ावे रचना का है।
तो यहाँ पर जो है इनका जो है रचना यहाँ पर सारा खत्म हो जाता है। उसके बाद काली कुमार सुमन का आता है। तो ये जो है इनका पांच रचना है, पांचों रचना हम लोग देख लिए। तो पांच रचना कौन कौन है? घरे ना खाए पिया, जेठ मास अति, भाई बहन हित मने, राखू संगठन, पूंजीपति मस्ती उड़ावे। तो इसको हम लोग कैसे याद करेंगे? अपने हिसाब से कोई भी ट्रिक बना लीजिएगा ताकि याद हो जाए कि भरत नायक का कौन कौन रचना BP केसरी का बुक में दिया है। तो देखिए, जेठ मास कर दिन में घरे न खाए पिया, क्या होता है? जेठ मास का गर्मी का दिन में जो है घर में पिया नहीं है, तो भाई बहन मन से संगठन करके, मतलब संगठन करके क्या, संगठन मतलब मिलजुल के मस्ती उड़ावे उड़ावे के, ऐसा ला, ये लाइन याद कीजिए कि जेठ मास का दिन में जो है घर में पिया नहीं है तो क्या करेंगे? अगर पिया नहीं है, पति नहीं है तो क्या करेगी वो? क्या करेगी? अपने भाई बहनों से क्या करेगी? संगठन करके यानी कि मिलजुल के वो मस्ती उड़ाएगी। तो अगर ये लाइन आप अगर फट से दिमाग में ले आते हैं जेठ मास का दिन में, क्योंकि जेठ मास तो आप जान रहे हैं कि भरत नायक का है, और जेठ मास जैसे ही आप भरत नायक देखें तो जेठ मास याद कीजिए, और जेठ मास से याद कीजिए कि जेठ मास का दिन में घर में पिया ना खाएं तो क्या करें भाई, भाई बहन से मिलके संगठन करके हम लोग मस्ती उड़ाएंगे, है ना। तो सब पकड़ में आ जाएगा, जेठ मास भी आ जाएगा, घरे ना खाए पिया ये भी आ जाएगा, फिर भाई बहन हित मने भी आ जाएगा, और राखू संगठन भी आ जाएगा, और मस्ती पूंजीपति मस्ती उड़ावे से, मस्ती उड़ावे से पूंजीपति मस्ती उड़ावे भी पकड़ में आ जाएगा। और एक देख लेते हैं रचना, एक और जो है हम लोग देख लेते हैं किन्हीं का, पांचवा में किनका है, पांचवा जो गीत है हम लोग का, एक सेकेंड, पांचवा गीत हम लोग का है धनेंद्र प्रवाही का। हाँ, धनेंद्र प्रवाही यहाँ पास, यहाँ पास है धनेंद्र प्रवाही। तो धनेंद्र प्रवाही का हम लोग को क्या पढ़ना है? तुलसी और कैक्टस पढ़ना है। लेकिन BP केसरी का बुक में इनका जो है कितना, तीन रचना दिया गया है, तीन रचना दिया गया है, जिसमें कि एक है गजल, एक है तुलसी और कैक्टस, और तीसरा है पुरूब कर गीत। कौन कौन सा तीन है? गजल, तुलसी और कैक्टस, जो कि हम लोग को पढ़ना था, और पुरूब कर गीत। तो इन तीनों को थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। गजल, गजल में क्या है? पश्चिम से का आलक हवा, घरे अब बाजार भे गेलक। तो ये दो लाइन जो है इसमें कोई हिंट नहीं मिल रहा है, लेकिन अपने हिसाब से देख लीजिएगा। पश्चिम से का आलक हवा, घरे अब बाजार भे गेलक, मोल तोल है डेग डेग में, रिश्ता कर बार भे गेलक। इसी तरह लास्ट में बुढ़वा घर कर होल संतरी, छोड़ा तो फरार भे गेलक। तो ये गजल थोड़ा सा इसमें थोड़ा सा ध्यान देना होगा, इसमें कोई भी हिंट्स नहीं मिल रहा है जिससे कि हम इस रचना को पकड़ पाएंगे। फिर तुलसी और कैक्टस जो है ये हम लोग पढ़ चुके हैं, तो ये तो याद ही है। इसके अलावा पूरब का गीत, तो पूरब का गीत का अगर दो लाइन देगा तो पकड़ में आ जाएगा। जोन धन सूरज उगेला सेव पूरब कहाला। तो पूरब देख रहे हैं, सूरज उगने का बात हो रहा है, तो हम लोग पकड़ लेंगे ये पूरब का गीत रचना का है।
इसका लाइन, लास्ट लाइन देखेंगे, देख कमल फूल मन उघरात है आँख उठ जाग चल चरायवती चरायवती। तो यहाँ पर भी देखते हैं कि देखो कमल फूल जो है उघरात है आँख, आँख जो है खोल रहा है। तो इससे भी ये हम लोग को पता चल रहा है कि पूरब का गीत का ही रचना होगा, क्योंकि सूरज उग रहा है तो क्या होगा, कमल का फूल जो है आँख खोल रहा है और उठने जागने का बात हो रहा है, तो पूरब का गीत है, सूरज उगने का बात है, पूरब का बात है। तो इस तरह से हम इसका जो है गजल, पूरब का गीत, तुलसी और कैक्टस, इन तीनों रचना को याद करना है। एक छोटा सा ट्रिक है, गजल या गीत जो भी गाता है वो क्या करता है, तुलसी का उसको पानी पीना चाहिए। क्यों? क्योंकि गजल गाया या गीत गाने वाला क्या होता है, उसका बहुत ज़्यादा उसका संबंध है गला से। और बहुत से लोग ऐसा है कि गला में अगर कोई प्रॉब्लम आता है, खांसी होता है, और हम देखे हैं कि बहुत सा गीत गाने वाला भी इधर एक नागपुरी गीत गाते हैं, उनसे मेरा मुलाकात होता है, तो श्री तुलसी का एक ड्रॉप आता है, श्री तुलसी का, श्री तुलसी का एक ड्रॉप आता है तुलसी का, उसको वो लेते हैं हमेशा और दो बूंद मुंह में डालते हैं। तो हम लोग को ये याद रखना है कि गजल हो या गीत गाना हो, दोनों के लिए हम लोग को क्या करना है, तुलसी पानी पीना है या तुलसी का ड्रॉप पीना है। तो गजल, गीत और तुलसी, ये तीनों याद हो जाएगा। तो तीनों इसलिए याद कराते हैं कि तुलसी और कैक्टस तो हम लोग को धनेंद्र प्रवाही का याद पहले से हो चुका है, और तुलसी जैसे याद हुआ वैसे ही ट्रिक हम लोग को फट से क्रैक करना चाहिए कि हाँ तुलसी से ये ट्रिक है कि गजल या गीत गाने के लिए जो है तुलसी का ड्रॉप पीना है या तुलसी का पानी पीना है। तो इस तरह से जो है हम लोग कर सकते हैं, कम समय में कर सकते हैं और जो है बहुत ज़्यादा नहीं उलझना है इसमें। हम बाकी पीडीएफ से आप लोग खुद से कर लीजिएगा, हम पाँच का कराए हैं, एक दो बार पढ़िएगा तो हो जाएगा। बस थोड़ा सा दिक्कत है कि सब बीसों रचनाकार का चार या तीन रचना जो है, किसी का दो भी है, किसी का तीन चार, किसी का पाँच भी है, उसको याद करने में थोड़ा मुश्किल होगा। अगर चाहे तो आप याद कर सकते हैं कोई ट्रिक बना के। तो इससे क्या हो जाएगा कि लगभग अगर दस क्वेश्चन बाहर से पूछता है तो नौ क्वेश्चन तो इतना है कि पकड़ में आ जाएगा, आठ से नौ क्वेश्चन, एक दो क्वेश्चन छूटेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, सबको शेयर कर दीजिए, क्योंकि बार बार कॉल मैसेज आ रहा है तो बहुत दिक्कत हो रहा है, इसलिए हम वीडियो हमको बनाना पड़ा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और जो है app download कर लीजिए study pre question, और जो भी चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज से जुड़ना हो, फुल लेंथ टेस्ट सीरीज से नागपुरी का जुड़ना हो, या पेपर थ्री का टेस्ट सीरीज जो कि पचास रुपया में दिया जा रहा है, या क्लास भी अगर कोई करना चाहते हैं, अभी टेक्निकल वाला आया है उसमें भी nagpuri class करना है तो उसका भी nagpuri class कर सकते हैं। अभी ऑफ़र है, हम ऑफ़र को एक दो दिन और बढ़ा देंगे। आप, हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है जुड़ जाएं nagpuri class से, चाहे चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज या फुल लेंथ, या कोई भी दिक्कत हो तो मेरा नंबर है eight four zero nine, eight four zero nine double zero double six three two, eight four zero nine double zero double six three two, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। अगर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा तो बहुत सा लोग छोटा छोटा चीज़ के लिए भी कॉल कर देते हैं कि सर गड़भरी करवाने के लिए कौन बोला था, राजा बोला था कि रानी बोला। अरे भाई, आपके पास लोक कथा है, आपके पास मटेरियल है, थोड़ा सा आप कोशिश कीजिए, देखिए जाके लोक कथा में। छोटा छोटा चीज़ के लिए कॉल कर देते हैं, मैसेज कर देते हैं। तो अब आपको भी अपने से मेहनत करना होगा, हर चीज़ बना बनाया नहीं मिलेगा। जाके उनसे पूछिए जो लोग चार हज़ार और पाँच हज़ार का कोर्स लेते हैं, दो हज़ार प्लस आठ हज़ार तक का कोर्स लिए, उनसे जाके पूछिए। हम लोग तो चार सौ पाँच सौ में क्लास करा दिए हैं और बहुत ही अच्छा तरीके से कराए हैं, चौदह सौ प्लस स्टूडेंट है। तो छोटा छोटा चीज़ के लिए कॉल मैसेज मत किया कीजिए, कोशिश कीजिए कि उसको अपने से सॉल्व करने का, दोस्तों से पूछने का। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.